ओके यार, अपने कोर्स में आगे बढ़ते हैं और इस वीडियो में हम लोग देखते हैं कि हम लोग अपने प्रोजेक्ट के दौरान या प्रोजेक्ट में मल्टीपल activities के साथ कैसे काम कर सकते हैं। अगर आपको एक से ज़्यादा एक्टिविटी बनानी है और उसको नेविगेट करना है, एक एक्टिविटी से दूसरे एक्टिविटी पे डेटा ले जाना है, वो सब चीज़ कैसे करते हैं और एक ही वीडियो में, इसी वीडियो में सब चीज़ कवर करेंगे जितने भी एस्पेक्ट होने वाले हैं। तो हम लोग देखते हैं, ठीक है। चलिए, अगर आपको एक्टिविटी नहीं समझ में आ रही तो बस आप ये समझिए कि हम लोग एक्चुअली कैसे मल्टीपल पेजेस के साथ वेब एप्लीकेशन में काम करते हैं, मल्टीपल पेजेस बनाते हैं, फिर एच आर एफ लगा के एक पेज से दूसरे पेज पे ले जाते हैं डेटा। एग्जैक्टली वैसे ही हम लोग कैसे अपने ऐप के अंदर भी इसको कर सकते हैं, मतलब इंप्लीमेंट कर सकते हैं कि भैया हम एक पेज हमने बना लिया, उसको फिर हम दूसरे पेज पे कैसे ले जाएंगे, दूसरे एक्टिविटी पे कैसे ले जाएंगे। चलिए भाई देखते हैं। तो हमारे पास अभी सिर्फ हमारे प्रोजेक्ट के अंदर गाइस सिर्फ एक ही एक्टिविटी है, single activity, sign up activity, एक ही पेज है। जब हम एप्लीकेशन रन करते हैं तो ये एप्लीकेशन, ये जब हम एप्लीकेशन रन करेंगे तो एप्लीकेशन के साथ ये एक्टिविटी लॉन्च होती है। जो सबसे पहली एक्टिविटी दिखती है वो हमारा, हमारी लॉन्चर एक्टिविटी होती है, फर्स्ट एक्टिविटी। अगर आप वेब एप्लीकेशन में हो तो फर्स्ट पेज होता है वो आपका होम पेज होता है, वैसे ही यहाँ पे ये लॉन्चर एक्टिविटी है। लेकिन हमारे पास यहाँ पे कई सारी activities बना सकते हैं, sign up activity, login activity, dashboard activity, ऐसे करके, ठीक है। कैसे बनाते हैं सबसे पहले ये चीज़ कवर करते हैं। एक एक्टिविटी हमें मिलती है बाय डिफॉल्ट फ्री में, मेन एक्टिविटी। हम लोग अपने जावा पे या फिर अपने पैकेज पे राइट क्लिक करके न्यू पे जा सकते हैं और यहाँ पे आपके पास एक्टिविटी का ऑप्शन है। इस एक्टिविटी के ऑप्शन से आप मल्टीपल activities क्रिएट कर सकते हो, अलग अलग टाइप की, या कुछ पहले से लिखी लिखाई एक्टिविटी आपको मिल जाएगी कि भैया उसने उन्हें लिख के दे दिया टेम्पलेट, उस टेम्पलेट को भी यूज़ कर सकते हो, या फिर आप अपना एक्टिविटी स्क्रैच से क्रिएट कर सकते हो, मतलब सब डिजाइन स्क्रैच से क्रिएट कर सकते हो। जैसे आप अगर यहाँ देखोगे तो आपके पास यहाँ बेसिक व्यूज एक्टिविटी है, बेसिक बॉटम व्यूज एक्टिविटी है, मतलब बॉटम नेविगेशन। आप ये वाली एक्टिविटी क्रिएट करोगे तो बॉटम नेविगेशन भी आपको मिल जाएगा। ये बॉयलर प्लेट कोड लिख के मिलेगा भाई आपको, आपको कुछ करने की जरूरत भी नहीं है, ठीक है। फिर हमारे पास देखो एम्प्टी व्यूज एक्टिविटी है, फ्रेगमेंट प्लस व्यू मॉडल बना सकते हो, व्यू मॉडल के साथ fragment, full screen activity, login views activities, navigation drawer activities, ऐसे करके ये सब जो है एग्जैक्टली ये सब आपके टेम्पलेट्स हैं। जो भी आपको यूज़ करना है वो आप यूज़ कर सकते हो। बट इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट बात यह है गाइस कि आपको टेम्पलेट्स स्टार्टिंग में नहीं यूज़ करने। जब आप प्रोजेक्ट को डेवलप कर रहे हो तब आप यूज़ कर सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं, बट आपको स्टार्टिंग में हमेशा एम्प्टी एक्टिविटी यूज़ करनी है। तो मैं क्या करूँगा, मैं बेसिक एक्टिविटी नहीं बनाऊंगा, ठीक है। मैं व्यूज़ सिंपल व्यू के लिए मैं एम्प्टी व्यूज़ एक्टिविटी बनाऊंगा। जैसे आप क्लिक करोगे तो आपके पास एक खाली एक्टिविटी मिलेगी जिसके अंदर कुछ होगा नहीं। नाम दे देंगे, सपोज हमारे पास ये लॉगिन एक्टिविटी, तो हम यहाँ पे लॉगिन एक्टिविटी नाम देंगे। एक्टिविटी क्लास के नाम में लास्ट में इसलिए रखा हूँ कि भाई हम इस क्लास को अच्छे से पहचान सकें कि ये है एक एक्टिविटी है। चाहते हैं तो हम लॉगिन भी दे देते हैं, बट यार लॉगिन कुछ भी हो सकता है, तो हम थोड़ा सा क्लास के नाम को देख के बता सकते हैं कि अच्छा ये एक्टिविटी है। बाकी आप जनरेट लेआउट फाइल भी कर सकते हो, अदरवाइज इसको छोड़ सकते हो। मैं कहूँगा लेआउट फाइल भी जनरेट कर दो। किस पैकेज में बनाना है बता सकते हो, और कोड आपको कौन सा यूज़ करना है, जावा की कोटलिन। मैं अभी जावा यूज़ कर रहा हूँ, बट मैं हमेशा कह रहा हूँ, पूरे कोर्स के दौरान कह रहा हूँ कि हम लोग कोटलिन भी यूज़ करेंगे, क्योंकि कोटलिन में कोडिंग करना थोड़ा सा ईजी है एज कंपेयर टू जावा, ठीक है। हम फिनिश पे क्लिक करेंगे और जैसे हम फिनिश पे क्लिक करेंगे आपके पास एक एक्टिविटी क्रिएट हो जाएगी और आपका इंडेक्सिंग स्टार्ट हो जाएगा। दैट मीन्स यहाँ पे ग्रेडल बिल्डिंग स्टार्ट हो जाएगा, जिससे कि अच्छे से सिंक हो जाए आपका पूरा प्रोजेक्ट और आपको टच भी नहीं करना प्रोजेक्ट जब तक यहाँ पे देखो इंपोर्टिंग बेसिक कॉन्सेप्ट ग्रेडल, मतलब आपका प्रोजेक्ट बिल्ड नहीं हो जाता या रिफ्रेश नहीं हो जाता तब तक आपको टच नहीं करना। जैसे आप रिफ्रेश हो जाएगा तो आप देखोगे स्कैनिंग फाइल्स टू इंडेक्सिंग, ये इंडेक्सिंग वगैरह हो जाएगा तो आप देखोगे आपका प्रोजेक्ट में जितनी भी एरर्स वगैरह बीच में दिखी भी होंगी वो चली जाएंगी, ठीक है। तो एक एक्टिविटी हमारे पास अब दो एक्टिविटी हो गई हैं, एक तो मेन एक्टिविटी थी पहले से, और लॉगिन एक्टिविटी क्रिएट करने के बाद हमारे पास एक एक्टिविटी और हो गई है लॉगिन एक्टिविटी, ठीक है। अगर हम चाहें डैशबोर्ड एक्टिविटी बनाना तो हम एग्जैक्टली पैकेज पर राइट क्लिक करके अगेन एक्टिविटी पे जा सकते हैं। जिस टाइप की भी एक्टिविटी आपको क्रिएट करनी है उस टाइप की एक्टिविटी आप आसानी से क्रिएट कर सकते हो, ठीक है। उसके बाद सिंपली हम एम्प्टी व्यूज एक्टिविटी भी ही क्लिक करेंगे और नाम दे देंगे इसका लॉगिन के बाद हो गया चलो डैशबोर्ड, डैशबोर्ड एक्टिविटी, ये हमारे पास डैशबोर्ड एक्टिविटी है, ठीक है। एक बार हम बना लेते हैं जितनी बनानी है, फिर मैं आपको सारी चीज़ बताता हूँ। तो हमारा डैशबोर्ड आ गई। इसी तरह अगर आपको अबाउट एक्टिविटी बनानी है तो राइट क्लिक करके अबाउट एक्टिविटी बना सकते हैं। फिर से अगर आपको नहीं समझ आया तो ये सोचो आप वेब एप्लीकेशन के अंदर पेजेस हैं, ठीक है, जितने मेरी ऑडियंस है ऑलमोस्ट पता होगा, पेजेस नहीं मतलब आप समझ लो स्क्रीन बना रहे हो, ठीक है। चलो फिर से हम एम्प्टी एक्टिविटी क्लिक करेंगे और यहाँ पे नाम दे देंगे अबाउट एक्टिविटी, अबाउट एक्टिविटी। फिर से हमारे पास इसका जो लेआउट का नाम है उसको बदल सकते हो, बट बदलने की जरूरत नहीं होती, ठीक है। स्टैंडर्ड जो है एक्टिविटी अंडरस्कोर अबाउट, ठीक है, बस वही सही है, फिनिश कर दो। तो जैसे जैसे आप बनाते जाओगे आपकी activities क्रिएट हो जाएंगी, उतने पेजेस क्रिएट हो जाएंगे, ठीक है। फिर से जब भी आप एक्टिविटी क्रिएट करो, फिर से बता रहा हूँ कि हर बार दो फाइल बन रही है, एक तो जावा की फाइल और एक दिखाने के लिए यूआई बन रही है एक्सएमएल फाइल। देखो मेन के लिए मेन एक्टिविटी है, उसके लिए हमारे पास फाइल है activity underscore main, activity underscore main मतलब जो लास्ट में एक्टिविटी लिखा था वो पहले आ गया और सेपरेट करने के लिए अंडरस्कोर लग गया, ठीक है। इसी तरह हमारे पास अबाउट एक्टिविटी है तो एक्टिविटी अंडरस्कोर अबाउट होगा, एक्टिविटी अंडरस्कोर अबाउट एरा। उसी तरह हमारे पास डैशबोर्ड एक्टिविटी है तो एक्टिविटी अंडरस्कोर डैशबोर्ड होगा। इसी तरह हमारे पास हर एक क्लास की हर एक एक्सएमएल फाइल है उसको डिजाइन करने के लिए, ठीक है। दोनों कनेक्टेड होती है, मैंने आपको बता रखा है। ये सब चीज़ बन गई। लेकिन इंपॉर्टेंट बात क्या है कि अभी अगर आप रन करोगे एप्लीकेशन तो आपको गाइज लॉन्चर एक्टिविटी ही दिखेगी। मैं आपको दिखा देता हूँ चला के, ये देखिए आपका एप्लीकेशन लॉन्च हुआ and you have to see या you you just the screen will launch is actually your launcher activity, that means your main activity, वही स्क्रीन लॉन्च होगी हमेशा। तो अब बाकी activities को कैसे मूव कर सकते हैं, तो कई सारे तरीके हैं। बाकी activities जैसे अगर आपको किसी और एक्टिविटी को लॉन्चर बनाना है तो आप बना सकते हो। तो जैसे होगा क्या कि जैसे ही आप ऐप चलाओगे वो वाली एक्टिविटी ओपन हो जाएगी जिसको आपने लॉन्चर बनाया है। एक तरीका है कि बाकी स्क्रीन पे आप कैसे जा सकते हो, आप नेविगेट कर सकते हो। एक स्क्रीन पे आपने नेविगेशन लगा दिया, जैसे बटन क्लिक हुआ दूसरे एक्टिविटी पे चले गए, तो आप मेन्यूज यूज़ कर, कर सकते हो और, और भी चीज़ें यूज़ कर सकते हो नेविगेशन पर्पज़ के लिए, ठीक है। चलो मैं वही काम करने वाला हूँ, बट देखते हैं कि ये एक, ये, ये वाली जितनी भी activities है गाइस वो बनती हैं, वो सब एक जगह डिक्लेयर होती हैं और वो हमारी मैनिफेस्ट फाइल। हम मैनिफेस्ट को ओपन करें तो आप देखोगे ये देखिए जितनी भी आपने एक्टिविटी बनाई वो सब यहाँ पे डिक्लेयर हुई है। सो मैं क्या करता हूँ, इसको थोड़ी देर के लिए बंद करता हूँ, ठीक है। ये देखिए ये जो एक्टिविटी है वो एक टैग लग के एक्टिविटी डिक्लेयर हुई है, ये देखिए, ठीक है। टैग, इस एक्टिविटी का नाम है डॉट अबाउट एक्टिविटी।
एंड एक्सपोर्ट फॉल्स है। हर एक्टिविटी जितनी भी आपने बनाई है वो सब एक्टिविटी क्लियर हुई। डैशबोर्ड एक्टिविटी, देन आपके पास लॉगिन एक्टिविटी, देन आपके पास मेन एक्टिविटी। कोई और एक्टिविटी बनाओगे वो यहाँ पे अपने आप से डिक्लेयर हो जाएगी, जैसे एंगुलर वगैरह में करते थे ना कि कंपोनेंट अपने आप से डिक्लेयर हो जाते थे। यहाँ से हम बता सकते हैं कि भैया कौन सी लॉन्चर एक्टिविटी होने वाली है, कौन सी हम लोग की मतलब लॉन्चर एक्टिविटी नहीं होगी, कौन सा एक्सपोर्ट फॉल्स रखना है, कौन से में एक्सपोर्ट ट्रू रखना है। तो ये जो मेन एक्टिविटी है वो एक्चुअली हमारी लॉन्चर एक्टिविटी। लॉन्चर कैसे बनी? लॉन्चर बनी एक इंटेंट लगाने से, कि उसका इंटेंट ही लॉन्चर है, मतलब उसका इरादा ही लॉन्चर एक्टिविटी बनाना। तो एक इंटेंट फिल्टर हमने लगाया और जिसका नाम है, ठीक है, Android intent dot action dot main, and एक हमने कैटेगरी में रखा है इसको लॉन्चर कैटेगरी में रखा है। तो बस अगर हम इसको कॉपी करके और इसको डाल दें अपने लॉगिन एक्टिविटी के अंदर, ठीक है, तो हम इसको बनाते हैं कंटेनर वाला टैग, यहाँ पेस्ट कर देते हैं और एक्सपोर्ट को कर देते हैं ट्रू। इतना मैंने चेंज किया, दैट मीन्स ये इंटेंट जो था, ये लॉन्चर इंटेंट, इसको मैंने अब लगा दिया लॉगिन एक्टिविटी में और मैंने अपना एप्लीकेशन रन किया। अब देखोगे अब आपकी लॉन्चर एक्टिविटी लॉगिन बन जाएगी। ये देखिए ये लॉगिन एक्टिविटी है। अगर आपको थोड़ा सा वेरीफाई करना है तो लॉगिन के अंदर कुछ लिख दीजिए, आ जाइए एक्टिविटी इंडर्स को लॉगिन, लॉगिन, और यहाँ पे आइए और एक टेक्स्ट व्यू डालिए, ठीक है, टेक्स्ट व्यू उठा के इधर डालिए, इसको ऊपर से जोड़िए, नीचे से जोड़िए, कहाँ गया टेक्स्ट व्यू, कहाँ गयो, कहाँ गयो, लेफ्ट से जोड़िए, लेफ्ट से जुड़ जा, जुड़ जा, जुड़ जा, राइट से जुड़ जा। इसका टेक्स्ट को चेंज कर दिए, एट्रीब्यूट्स में जाइए, थोड़ी देर के लिए टेक्स्ट को यहाँ पे कर दीजिए लॉगिन एक्टिविटी, और टेक्स्ट साइज़ को भी आप थोड़ा सा बढ़ा दीजिए। टेक्स्ट साइज़ को हम लोग चौदह एस पी ना, इसको करते हैं बीस एस पी, ठीक है। अब अपने एप्लीकेशन को रन करिए, आपको देखने को मिलेगा लॉन्चर एक्टिविटी में लॉगिन एक्टिविटी, ठीक है। तो किसी भी एक्टिविटी को आप लॉन्चर बना सकते हो, कोई ज़रूरी नहीं हमेशा मेन एक्टिविटी ही लॉन्चर एक्टिविटी हो। देखिए लॉगिन एक्टिविटी दिख रहा है। अब आपको लग रहा होगा क्या साइन एक्टिविटी गायब हो गई, नहीं, साइन एक्टिविटी आपके प्रोजेक्ट के अंदर है बट वो दिख नहीं रही क्योंकि वो लॉन्चर एक्टिविटी नहीं है। तो हम क्या कर सकते हैं, एक मेन एक्टिविटी होगी जिसके अंदर हमारे सारे मेन्यूज दिखेंगे और वहाँ से क्लिक करके दूसरे एक्टिविटी में नेविगेट कर सकते हो। एक मेन एक्टिविटी मैंने बना दिया, सपोज हमने कहा एक एक्टिविटी बना देते हैं राइट क्लिक करके, जिसका नाम दे देते हैं स्टार्टिंग एक्टिविटी, ठीक है। यहाँ पे जाएंगे, एक एम्प्टी व्यूज एक्टिविटी लेते हैं और यहाँ देते हैं स्टार्ट एक्टिविटी, स्टार्ट एक्टिविटी, ठीक है। चलो भाई ये हो गया, ऐड कर दो, इंडेक्स हो जाने दो। उसके बाद हम आते हैं मैनिफेस्ट फाइल के अंदर एंड हम लॉन्च एक्टिविटी बनाएंगे अपने स्टार्टिंग एक्टिविटी को। तो हम इसको कट कर लेते हैं और अब हमारी स्टार्ट एक्टिविटी कहाँ गई, ये रही, इसको हम बना देते हैं क्लोजिंग वाला टैग यहाँ पे डाल देते हैं और एक्सपोर्टेड को कर देते हैं ट्रू, ठीक है। सो अभी जो एग्जीक्यूट होगी हमारी स्टार्टिंग एक्टिविटी ओपन होगी, ठीक है। इसको आप चेक करने के लिए आप सबको बंद कर दो एंड एक्टिविटी अंडरस्कोर स्टार्टिंग, ये जो स्टार्टिंग एक्टिविटी है तो हम कहेंगे चलो स्टार्टिंग एक्टिविटी अंडरस्कोर स्टार्ट ये रही है। एंड यहाँ पे हम लोग कुछ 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 लगाते हैं। कैसे लगाते हैं, आप टेक्स्ट व्यू लेंगे, टेक्स्ट व्यू को मैं ऊपर से करूँगा, बगल से, राइट से, रस्सियाँ बांध दूंगा, रस्सियाँ राइट से बांध दो, अटैच कर दो भाई, अटैच कर दिया। हल्का सा इसका टेक्स्ट आप चेंज करिए, लिख देते हैं वेलकम टू प्रोजेक्ट, ठीक है, या वेलकम टू android कोर्स, ठीक है। हल्का सा आ, इस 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 टेक्स्ट व्यू का मैं क्या करता हूँ, साइज चेंज कर देता हूँ, टेक्स्ट साइज आ रहा है, ये रहा, इसको कर देते हैं भाई ट्वेंटी डी पी, ठीक है। एंड हल्का सा मार्जिन टॉप दे देते हैं, आप कोड भी यूज़ कर सकते हैं। मार्जिन टॉप मैंने बता रखा है आपको कैसे यूज़ करना है। मार्जिन टॉप में जाते हैं, मार्जिन टॉप दे देते हैं, मार्जिन टॉप ही मैं यूज़ करूँगा ना, तो मार्जिन टॉप में टेन डी पी यूज़ करता हूँ। ज़्यादा कम लग रहा है तो आप ट्वेंटी या थर्टी यूज़ कर सकते हो, तो यहाँ पे आ जाएगा, ठीक है। फिर मैं क्या करता हूँ, इसके अंदर इसके नीचे बटन्स को मैं अटैच करता हूँ, जिससे मैं अलग अलग एक्टिविटी से जा सकता हूँ। अभी मैं बटन को अटैच कर दे रहा हूँ, बट बाद में आप क्या कर सकते हो गाइज, आप मेन्यूज यूज़ कर सकते हो, ऑप्शन मेन्यू यूज़ कर सकते हो, या आप ड्रॉवर यूज़ कर सकते हो, या आप बॉटम नेविगेशन का कुछ यूज़ कर सकते हो, ठीक है। बाद में हम लोग देखेंगे कैसे मेन्यूज़ को बनाने हैं। चलो, और बेसिक कॉन्सेप्ट है, एक बार कॉन्सेप्ट समझ गए तो हर तरीके के काम कर लोगे, हर तरीके के मेन्यूज़ बना लो। अब बॉटम में नेविगेशन मेन्यू हो, चाहे ड्रॉवर में मेन्यू हो, चाहे कहीं भी बनाना हो, पॉपअप मेन्यू कुछ भी हो, ठीक है। तो यहाँ से हम लाते हैं बटन, बटन को यहाँ पे लाते हैं और इसको मैं क्या करूँगा, जस्ट इस टेक्स्ट व्यू के नीचे रहूँगा, तो इसका जो एंड है इसको उठा के मैं टेक्स्ट व्यू के एंड से चिपकाऊंगा और इस इसका जो स्टार्टिंग है टेक्स्ट व्यू के स्टार्टिंग से चिपका दूंगा। आ गया, बस ये इसी के जस्ट नीचे रहेगा और इसका टॉप भी चिपका सकते हो आप इससे, और हल्का सा इस पर मार्जिन चिपका सकते हो आप। लेआउट कंस्ट्रेंट में चलते हैं, इसको ज़रा हटाओ एंड इसमें मार्जिन आप दे सकते हो, मैं कहूँगा चलो मार्जिन देते थर्टी डी पी डी पी, तो ये चिपका रहेगा देखिए। और इस बटन का टेक्स्ट हम चेंज कर देते हैं, बटन में कर देते हैं, ये है बेसिकली अबाउट पेज के लिए, अबाउट, या इसको कर देते हैं sign up, sign up here, ठीक है, एग्जैक्टली बन गया। बस साइन अप, इस पर क्लिक करेंगे तो साइन अप पे जाएंगे हम लोग। एक और हम लोग लाते हैं ये बटन जस्ट नीचे, वही फंडा है, हम इसको बटन से चिपका देते हैं, इसको बटन से चिपका देते हैं, ठीक है, और टॉप को बटन के टॉप से चिपका देते हैं और अगेन इसका नाम देते हैं साइन अप हो गया। देन हम कहेंगे log in, log in to continue कर देते हैं, ठीक है। और टॉप हल्का अगेन वही थर्टी डी पी, ठीक है, एंटर कर दो। तो टॉप नहीं लगा क्या भाई, लगा तो है, हाँ आ गया, ठीक है। अगेन लॉग इन हो गया, साइन अप हो गया। अब हम लोग अबाउट के लिए लगाते हैं, तो एग्जैक्टली बटन यहाँ से ड्रैग फिर से ड्रैग करेंगे, थोड़ा सा और जूम कर लो अगर आपको कंफ्यूज हो रही है खींचने में। एंड से एंड से, एंड से एंड को, स्टार्ट से स्टार्ट से, टॉप से टॉप को, और इसको करते हैं बटन कर देते हैं ये about, about app, and again हाँ टॉप से मैं देता हूँ अगेन थर्टी सबका दे रहे हैं तो सबको भी थर्टी, यहाँ भी इसको भी थर्टी दे। और कोई एक्टिविटी है, डैशबोर्ड एक्टिविटी है, तो हम लोग अगेन क्या कर सकते हैं, बटन को फिर से ला सकते हैं। इवन आप इमेज बटन को भी यूज़ कर सकते हो, अगर आपके पास कोई फोटो है तो इमेज को भी यूज़ कर सकते हो। तो आई थिंक ये लगा नहीं, अगेन वाओ, एंड अगेन हम क्या करेंगे, इसके टेक्स्ट को कर देंगे डैशबोर्ड, एंड डैशबोर्ड के बाद हम लोग इसका टॉप अगेन थर्टी डीपी, थर्टी डीपी, ठीक है। तो अगेन हमने पांच बटन बना ली और स्टार्ट को मैंने बना दिया आई थिंक लॉन्चर एक्टिविटी। तो देखते हैं जैसे रन करोगे आपके पास लॉन्चर एक्टिविटी दिखेगी और उस पर बटन दिखेंगे। यूजर क्या कर सकता है, एक्शन ले सकता है। साइन अप here पे जब आप क्लिक करेगा तो साइन अप here पे चला जाएगा, वो पेज ओपन हो जाएगा। कंटिन्यू लॉगिन टू कंटिन्यू पे क्लिक करेगा तो लॉगिन वाला एक्टिविटी ओपन होगी। अबाउट ऐप पे जाएगा तो अबाउट एक्टिविटी ओपन होगी। डैशबोर्ड पे जाएगा तो डैशबोर्ड एक्टिविटी ओपन होगी। कुछ ऐसा हम लोग बनाने वाले हैं, ठीक है। चलो भाई अब इसको कैसे करेंगे, एक्चुअली हम लोग इवेंट्स को हैंडल करेंगे सेम तरीके से जो हमने इवेंट हैंडल करना सीखा था। जैसे हम साइन अप पे क्लिक करें, साइन अप वाला काम हो जाए, लॉगिन क्लिक करें लॉगिन काम हो जाए, अबाउट करें अबाउट का कोड चल जाए। एक्जैक्टली हम क्या करेंगे, इनकी आईडीज़ दे सकते हैं, ठीक है, आईडीज़ दे सकते हैं। आ, तो आईडीज़ मैं दूंगा नहीं क्योंकि आईडीज़ देंगे तो पूरा कंस्ट्रेंट में लेआउट में सबकी आईडी चेंज करनी पड़ेगी। तो मैं क्या करता हूँ, जो आईडीज़ हैं उन्हीं को यूज़ कर लेते हैं। तो हम आ जाते हैं आईडीज़ को कैसे पता लगाएंगे, साइन अप here की आईडी है हमारे पास बटन, या बटन की आईडी देखे हैं हम लोग, साइन अप बटन देखें, ठीक है। तो मैं कहूँगा रिफैक्टर कर दो, रिफैक्टर करेंगे तो कंस्टेंट लेआउट गड़बड़ नहीं हुआ, ठीक है। फिर लॉगिन के लिए हम कर देते हैं लॉगिन बटन, लॉगिन बटन, तो एंटर करेंगे, ये मैं आपसे मैसेज पूछेगा तो रिफैक्टर कर दीजिए। तो ये कोड को भी उसी आईडी के अनुसार चेंज कर देगा। अदरवाइज होगा क्या कि अगर आप कोड में जाकर चेंज करोगे तो बाकी जो लेआउट, बाकी जो कंपोनेंट्स हैं वो दूसरे से रिलेटिव में है ना, उसकी आईडी के लेफ्ट में या उसकी आईडी से कंस्ट्रेंट है, तो आईडी ही आपने चेंज की तो वो आइटम भी गड़बड़ हो जाएंगे। अबाउट को क्लिक करेंगे, यहाँ पे कर देंगे अबाउट अंडरस्कोर बटन, फिर रिफैक्टर मार दीजिए, इसको कर दीजिए dashboard button, dashboard underscore button, फिर रिफैक्टर मार दीजिए, ठीक है। अभी आपका लेआउट गड़बड़ नहीं हुआ क्योंकि हमने रिफैक्टर कर लिया। रिफैक्टर मतलब उससे रिलेटेड कोड भी चेंज हो गया, ठीक है। सो मैंने रन किया, ये देखिए, ठीक है। अब हम लोग एक एक हैंडल कर सकते हैं क्योंकि आईडी हमें पता है। तो कैसे हैंडल करेंगे, हम चलते हैं, ये एक्टिविटी कौन सी, स्टार्ट एक्टिविटी, तो हम स्टार्ट एक्टिविटी मेन में चलेंगे, ये देखिए। एंड यहाँ पे अगेन मैं बटन्स लूँगा, प्राइवेट बटन, बाद में हम लोग बाइंडिंग वगैरह यूज़ करेंगे तो ये फाइंड व्यू बाई आईडी हटा सकते हैं, ठीक है। तो हम यहाँ पे डिक्लेयर करेंगे बटन और हम लेंगे sign up button, login button, और कौन सी भाई, डैशबोर्ड बटन, और कौन सी भाई, डैशबोर्ड लॉगिन अबाउट बटन, और कोई ज़रूरी है तो मैं ले लूँगा। और जैसे हमारी एक्टिविटी चलेगी हम यहाँ पे एक मेथड कॉल लेंगे इनिशियल, इनिशियलाइज या लाइज, ऐसे भी कर सकते हो, इनिशियलाइज और व्यूज़, व्यूज़ या जेड भी यूज़ कर सकते थे, आपकी मर्जी, जैसा आपको करना है। स्पेलिंग वगैरह आप लोग देख लीजिए। एंड ऑल्ट के साथ एंटर करूंगा, क्रिएट मेथड कर दूंगा, ये देखिए मेथड बन चुका। अब यहाँ पे हम सारा काम कर लेंगे इनिशियलाइज वाला, कि जब एक्टिविटी चलेगी उस समय हमें क्या करना है, ठीक है। तो मैं कहूँगा हमें साइन अप बटन में लाना है find view by I D R dot I D dot sign up button. Again हमें लॉगिन बटन में क्या लाना है, लॉगिन बटन में, लॉगिन बटन में हमें लाना है find view by I D R dot I D dot login button.
फिर हमें यहाँ पे डैशबोर्ड में लाना है, dashboard equal to find view by I D R dot I D dot dashboard button, और फिर हमें यहाँ पे यूज़ करना है about button, find view by I D, find view by I D R dot I D dot about button. जितने भी आपके पास डेटा है वो सब यूज़ कर सकते हो आप, अबाउट बटन, ठीक है। जितने बटन्स थी मैंने उसका रेफरेंस निकाल के वेरिएबल्स के अंदर रख दिया। अब हम इन वेरिएबल्स को यूज़ कर सकते हैं यहाँ पे इनिशियलाइज होने के बाद। चलो भाई, तो जैसे हम कहेंगे, जैसे आपने साइन अप बटन पे क्लिक किया तो I will handle on click listener, और हम यहाँ क्या करेंगे, हमें मिल जाएगा एक व्यू, हम लैम्बडा लगा सकते हैं यहाँ पे। और हम यहाँ पे क्या करेंगे, यहाँ पे हम एक्टिविटी, एक एक्टिविटी को एक एक्टिविटी से दूसरे एक्टिविटी पे ट्रांजिशन करेंगे। हाँ, I will go from which activity, अपनी स्टार्ट एक्टिविटी से जाएंगे कहाँ पे, जाएंगे अपने और साइन अप एक्टिविटी पे, साइन अप एक्टिविटी पे जाएंगे, ठीक है। साइन अप एक्टिविटी कैसे जाना है, जाने के लिए आपके पास एक एक्टिविटी को स्टार्ट करने के लिए एक मेथड है जिसका नाम है स्टार्ट एक्टिविटी। एक्टिविटी ये देखिए, और ये मेथड ऑब्वियसली बात है पेरेंट का होगा तभी तो ये आपको डायरेक्टली मिल जा रहा है। स्टार्ट एक्टिविटी नाम से मेथड है। अब इसके अंदर हमें एक इंटेंट पास करना है। इंटेंट बेसिकली इरादा कि आपका इरादा क्या है भाई, इसको मारना है कि उसको प्यार करना है, क्या इरादा है। तो इंटेंट का मतलब है कि किस इंटेंट से आप ये मेथड कॉल कर रहे हो, या इंटेंट के पास वो इन्फॉर्मेशन है जो आपको एक एक्टिविटी से दूसरे एक्टिविटी पे ले जाएगी। तो आपको इंटेंट बनाना पड़ेगा। तो इंटेंट सिंपली है न्यू इंटेंट, एक नया इंटेंट बना लीजिए, नॉट इंटीजर इंटेंट, ठीक है। इसका ऑब्जेक्ट रख दीजिए और ये इंटेंट उठा के यहाँ पे पास कर दीजिए। तो इंटेंट मतलब इंफॉर्मेशन, एक्टिविटी, ये इंफॉर्मेशन स्टार्ट एक्टिविटी को हम देंगे कि भैया इस एक्टिविटी से इस एक्टिविटी चले जाओ, स्टार्ट एक्टिविटी अपना काम कर देगा, ठीक है। इसके अंदर पास करना है किस एक्टिविटी से कहाँ से कहाँ जाना है। तो मैं कहूँगा आपको जाना है दिस, इस एक्टिविटी से और मेन एक्टिविटी, हमारी मेन पे ही साइन अप था भाई, मेन पे ही साइन अप था, मेन एक्टिविटी डॉट क्लास। तो हमें क्लास लिटरल यूज़ करना है। यह तो ऑब्जेक्ट है, दिस मतलब इस वाले एक्टिविटी से, दिस मतलब अपने करंट एक्टिविटी का रेफरेंस, ठीक है। जाना कहाँ है, main activity dot class, literal दे दिया तो आपको अपने आप से ये स्टार्ट एक्टिविटी क्या करेगा, इस एक्टिविटी से उस वाले एक्टिविटी पे ले जाएगा। मैं आपको दिखाता हूँ, हम रन कर देंगे एंड लेट्स सी कि भैया हम एक्टिविटी से मूव कर पा रहे हैं। हम साइन अप पे क्लिक करेंगे, ये देखिए आ गया, दूसरी एक्टिविटी भी आ गए। आप इवन बैक आ सकते हो क्योंकि एक वो एक्टिविटी बंद नहीं हुई, इसी के पीछे ओपन है। तो अगर हम बैक आएँ, कहाँ, ये देखिए फिर से हम साइन एक्टिविटी, वाह, समझ गए ना। तो इस हिसाब से आप activities को ओपन कर सकते हो, ठीक है। अगर आप चाहते हो कि जब ये एक्टिविटी ओपन हो तो दूसरी एक्टिविटी क्लोज हो जाए, मतलब पीछे वाली एक्टिविटी क्लोज हो जाए, तो हम क्या कर सकते हैं, हम स्टार्ट करने के बाद हम लगा सकते हैं फिनिश। तो अब क्या होगा, अब ये करंट एक्टिविटी क्लोज हो जाएगी, मतलब अब ये फिनिश हो जाएगी। अब बैक आओगे तो एप्लीकेशन क्लोज हो जाएगा। मैं दिखाता हूँ, साइन अप आ गए, नई एक्टिविटी खुली तो बट पुरानी एक्टिविटी बंद हो गई। बैक करोगे तो ये देखिए आपका एप्लीकेशन क्लोज हो गया। वाह, समझ गए ना। तो ये आपको कभी कभी यूज़ करना है ओकेजनली कि भैया जब आपको रिक्वायरमेंट है। सेम तरीका हम इंप्लीमेंट कर सकते हैं सबके लिए। लेट्स सी, सेम तरीका हम इंप्लीमेंट कर सकते हैं।
हम कहेंगे login button dot set on click listener, login button का ऑब्जेक्ट हमें व्यू का ऑब्जेक्ट मिल जाएगा। एंड देन अगेन इंटेंट हम बनाएंगे, intent intent is equal to new intent. हमें जाना है इस एक्टिविटी से, इस बार हमें जाना है login activity dot dot class और हम स्टार्ट एक्टिविटी पास करेंगे और इंटेंट को यहाँ पे पास करेंगे। ठीक है, अब आपका लॉगिन एक्टिविटी भी काम करेगा। लॉगिन एक्टिविटी जैसे स्टार्ट एक्टिविटी होगा, इंटेंट इसके पास है, उसके पास इन्फॉर्मेशन है कि हमें जाना है इस एक्टिविटी से लॉगिन एक्टिविटी पे। तो जैसे आप क्लिक करोगे, ये देखिए लॉगिन एक्टिविटी आ गए, इवन बैक जाके हम लोग साइन अप पे जा सकते हैं। वाह, तो एग्जैक्टली वेब एप्लीकेशन की तरह इसमें भी आप नेविगेट कर सकते हो मल्टीपल activities पे। इवन अभी मैं आपको दिखाऊंगा कैसे आप डेटा भी ले जा सकते हो। ठीक है, चलो भाई यहाँ पे आ सकते हैं। अब हम बनाते हैं अपना अबाउट एक्टिविटी के लिए, तो हम कहेंगे about dot set on click listener और हम यहाँ पे अगेन व्यू पास करेंगे और हम intent intent is equal to new intent और स्टार्ट एक्टिविटी करेंगे और इंटेंट को यहाँ पे पास कर देंगे। यहाँ हमें बताना होगा फिर से कि हमें किस इंटेंट में क्या पास करना है, किस एक्टिविटी से किस एक्टिविटी तक जाना है। कहेंगे दिस से जाना है इस बार आपको अबाउट एक्टिविटी डॉट क्लास से, about activity dot class, about activity dot class. तो अब अबाउट वाला भी काम करेगा। साथ ही साथ में एक और था dashboard, dashboard button dot click listener, हमें फिर से एक व्यू मिलेगा लैम्डा में, lambda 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 lambda. ठीक है, यहाँ पे अगेन हम एक इंटेंट बना लेते हैं। इंटेंट पहले बना लो बाद में बना लो, बस आपको पास करना है। ठीक है, हम कहेंगे दिस से इस बार आपको जाना है डैशबोर्ड एक्टिविटी डॉट क्लास पे and then start activity and अपना इंटेंट यहाँ पे पास कर दिया। फिनिश करना तो फिनिश कर दिया, आपकी मर्जी। ठीक है, तो अगर हमारे मेन्यूज़ जो अवेलेबल होते हैं हमारे सारे activities पे, तो हम इसको फिनिश कर देते भाई, वहीं से अपने मेन्यू से ही वो अब मतलब नेविगेट कर सके। तो हम जैसे डैशबोर्ड पे क्लिक करेंगे एक्टिविटी आ गई, फिर से हम अगर बैक करते हैं अबाउट पे जाते हैं, देख सकते हो। तो ये बहुत तगड़ी चीज़ है भाई, बहुत ज़्यादा ही तगड़ी चीज़ है। ठीक है, तो हम क्या करते हैं फटाफट, हम हमारे पास दो जो एक्टिविटी हैं उन पे भी क्या करते हैं, यहाँ पे कुछ लिख देते हैं अबाउट एक्टिविटी और डैशबोर्ड एक्टिविटी। तो एक्टिविटी डैश अबाउट या डैशबोर्ड पे पहले आ जाते हैं, एंड अगेन हम टेक्स्ट भी यहाँ से चिपका देते हैं, कंस्टेंट लगा दो फटाफट, parent again parent, top parent, bottom parent, and यहाँ पे कर देते हैं, ये है जो हमारा वो डैशबोर्ड एक्टिविटी है, एंड सर्च करूँगा क्या, टेक्स्ट साइज 20 एस पी यूज़ करते हैं हमेशा, टेक्स्ट के लिए एस पी यूज़ करते हैं, ये चीज़ याद रखिए, बस आप ये समझ लीजिए, बस इसको कहीं याद वाद नहीं करना। ठीक है, इसी तरह हम चलते हैं अबाउट पे हो चुका है। एक कौन सा था यार हमारे पास और था एक ऐप, देखो अबाउट था, अबाउट पे आ जाएगा, अबाउट पे कर देते हैं, about activity dash about underscore about. ये फिर से आप टेक्स्ट व्यू ले आइए, चिपकाइए ऊपर से नीचे से, ऊपर से नीचे से, लेफ्ट से राइट से, राइट से, राइट से, राइट से, राइट से, राइट से। ठीक है, और इसको कर दीजिए अबाउट एक्टिविटी, अबाउट एक्टिविटी, और साइज़ कर दीजिए इसका टेक्स्ट साइज वही twenty D P, twenty D P. तो जैसे आपने साइन अप लॉगिन डिज़ाइन किया वैसा ही आप डिज़ाइन कर सकते हो अपना लॉगिन भी, आप मतलब लॉगिन भी, साइन अप लॉगिन अबाउट हर चीज़ को डिज़ाइन कर सकते हो। तो आप जैसे अबाउट ऐप पे जाओगे, अबाउट एक्टिविटी, वाओ, डैशबोर्ड पे जाओगे, डैशबोर्ड एक्टिविटी, साइन अप इस पे जाओगे, इस पे एक्टिविटी, ठीक है। तो इसमें देखो नेविगेशन यार, थोड़ा सा मैं इसमें नेविगेशन हल्का सा चलते हैं सेटिंग्स के, एमुलेटर में भी थोड़ा सा दिक्कत है यार, इसमें नेविगेशन को चेंज करते हैं यार, है ना। सर्च करो नेविगेशन, मैं बटन यूज़ करता हूँ ना इस पर, हाँ नेविगेशन मोड, नेविगेशन मोड पे हम लोग क्या करते हैं यार, नेविगेशन मोड पे हाँ क्लिक हो जा, ठीक है। एग्जैक्टली हम लोग बटन यूज़ करते हैं, ठीक है। सो थ्री बटन यूज़ करते हैं यार, हाँ ये सही है। इस बटन पे क्लिक करके तो बैक आ पाएंगे यार, तो सब क्लियर कर दूँ, let's clear all the data. अरे जा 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 भाई तू जा, इसको भी बंद कर दो, ठीक है। अब हम एप्लीकेशन को डायरेक्टली रन कर सकते हैं, आई थिंक यही है क्या, हाँ एग्जैक्टली, ठीक है। तो हम अबाउट पे जा सकते हैं एंड देन बैक आ सकते हैं, डैशबोर्ड पे जा सकते हैं, देन बैक आ सकते हैं, कंटिन्यू लॉगिन पे जा सकते हैं, लॉगिन यहाँ पे डिज़ाइन कर सकते हैं, साइन अप है तो साइन अप डिज़ाइन कर सकते हैं, एग्जैक्टली, ठीक है। अब ये कोई देखो अच्छा तरीका नहीं है कि आपको बटन्स ऐसे दिखानी है, बटन्स को आप तगड़ा डिज़ाइन कर सकते हो, आइकन्स यूज़ कर सकते हो या फिर मेन्यू यूज़ कर सकते हो, मेन्यूज़ भी आप यूज़ कर सकते हो, अलग अलग तरीके से काम कर सकते हो। एक लास्ट चीज़ देख लेते हैं कैसे हमें डेटा पास करना है एक एक्टिविटी से दूसरे एक्टिविटी पे। जैसे फॉर एग्जांपल हमें अबाउट एक्टिविटी से जाना है और यहाँ पे एक टेक्स्ट दिखाना है, वो डेटा हम अपने स्टार्ट एक्टिविटी से लेके ही जाना चाह रहे हैं। तो हमारे पास सपोज एक डेटा है स्टार्ट एक्टिविटी पे, so let's open start activity and हम अबाउट वाला भी कहाँ है बटन, ये रहा, यहाँ पे हमारे पास एक डेटा है activity, activity title and welcome, welcome to about activity. ये डेटा जा रहा है, ये डेटा जाएगा, इसमें कुछ भी हो सकता है, ये डेटा हो सकता है बैकएंड से आ रहा हो सकता है एपीआई से आ रहा हो। अब आपके पास एक्टिविटी टाइटल है, ये टाइटल हमें भेजना है, कहाँ पे भेजना है, ये भेजना है हमें सामने वाले एक्टिविटी पे जिस पे हम जा रहे हैं, मतलब अबाउट एक्टिविटी पे। तो हम क्या करेंगे, इस इंटेंट पे हम डेटा रख सकते हैं। जैसे हम अगर इंटेंट डॉट इस पे मेथड देखें तो बहुत सारे मेथड हैं इसके पास, सेट एक्शन है, ठीक है। इसी तरह हमारे पास एक है सेट या पुट, पुट एक्स्ट्राज, ये देखिए पुट एक्स्ट्रा है, इसमें हम की वैल्यू पेयर में डेटा रख सकते हैं, मतलब जैसे हम लोग मैप में रखते थे, नेम और उसकी वैल्यू इंटीजर रख सकते हैं, बाइट, कैरेक्टर, इंटीजर, बहुत सारी चीज़ रख सकते हो, डबल स्ट्रिंग फ्लोट, पार्सेबल रख सकते हो, सीरियलाइजेबल रख सकते हो, ठीक है। तो हम ऑब्जेक्ट भी पास कर सकते हैं with the help of serializable. Okay, so हम लोग क्या करते हैं, पुट एक्स्ट्रा पे चलते हैं और यहाँ पे एक्स्ट्रा पे रख चलते हैं और यहाँ पे हम पास करते हैं टाइटल या एक्टिविटी टाइटल, की रखते हैं एक्टिविटी टाइटल, मतलब इसी की से हमें डेटा फेच करना होगा। बहुत सारे एक्स्ट्रा हो सकते हैं तो उनका टाइटल या की यूनिक होगा, ठीक है। तो हम यहाँ पे आएंगे एंड एक्टिविटी टाइटल को पुट कर देंगे, बस। इवन एक नहीं मल्टीपल भी रख सकते हो, जैसे आपको कुछ और रखना है अबाउट या डिस्क्रिप्शन को दिखाना है तो एक डेटा हमारे पास सपोज और है एक्टिविटी एक्टिविटी अबाउट लिख देते हैं दिस इज़ अबाउट एक्टिविटी, ठीक है। और हम ये भी पास करना चाह रहे हैं तो एक डेटा हम यहाँ पे और रख दें, intent dot put extra, put extra, और इस बार हम एक्टिविटी अबाउट को रख देते हैं, एक्टिविटी अबाउट, ठीक है। अब ये डेटा इस इंटेंट के साथ चला जाएगा, इसे हमें दूसरे एक्टिविटी में निकालना होगा, सामने वाले एक्टिविटी अबाउट एक्टिविटी। तो देखते हैं भाई उसको कैसे निकालते हैं। ओके यार, सो हम लोगों ने यहाँ पे इंटेंट में सेट तो कर दिया है, इंटेंट को, इंटेंट के अंदर डेटा सेट तो कर दिया है पुट एक्स्ट्रा की हेल्प से, ठीक है। की एंड वैल्यू पेयर में डेटा आ, आ गया है। लेकिन गाइस इंपॉर्टेंट बात है कि अगर हम अबाउट एक्टिविटी के अंदर पहुंच जाएंगे तो उस केस में कैसे हम डेटा को फेच करेंगे। तो यार मैं आपको बताता हूँ कि एक्चुअली कैसे हम लोग डेटा को गेट कर सकते हैं, ठीक है। ये डेटा इस इंटेंट के साथ पहुंच तो जाएगा आपके इस मेन अबाउट एक्टिविटी के पास, ठीक है। बट यहाँ पे डेटा को गेट करने के लिए सिंपली आपको सबसे पहले वो इंटेंट चाहिए होगा। तो हम यहाँ पे डायरेक्टली गेट इंटेंट कॉल करके इंटेंट को फेच कर सकते हैं। आप देखोगे तो ये रिटर्न कर देगा, return the intent that started the this activity. इस एक्टिविटी को जिस इंटेंट ने स्टार्ट किया वो इंटेंट आपको मिल जाएगा इस मेथड के कॉल से, ठीक है। तो मैं कहूँगा ठीक है भाई, वही तो मुझे चाहिए था। तो हम यहाँ पे इसको एक वेरिएबल स्टोर कर लेंगे एंड देन हम इंटेंट डॉट वो सारे वैल्यूज निकाल सकते हैं, वो सारे फंक्शंस या मेथड कॉल कर सकते हैं जो इंटेंट के पास है, और इंटेंट के अंदर जो डेटा है उसको भी फेच कर सकते हैं। तो हम कहेंगे get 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 string extra, और मैं यहाँ पे पास कर दूंगा की, तो मैं कहूँगा एक्टिविटी टाइटल, ठीक है। एंड uh, ये मुझे एक ऑब्जेक्ट दे देगा जिसको मैं मुझे टाइप कास्ट करना पड़ेगा, आई थिंक। देखते हैं एक बार, टाइटल uh, नहीं, ये गेट स्ट्रिंग एक्स्ट्रा हमें स्ट्रिंग ही प्रोवाइड करेगा, ठीक है। बाकी कोई और गेट एक्स्ट्रा वाला मेथड अगर कॉल करते हैं तब वो ऑब्जेक्ट देता है और फिर हमें उसे टाइप कास्ट करना पड़ता, ठीक है, चेंज करना पड़ता है। तो हम कहेंगे गेट, एक और था ना मेरे पास एक्टिविटी अबाउट, एक्टिविटी अबाउट, ठीक है। एंड देन हमें यहाँ पे अबाउट भी मिल जाएगा, फिर हम उसको यूज़ कर सकते हैं। तो मैं क्या करता हूँ, बस लॉक करके मैं आपको दिखाता हूँ। एक लॉक डाल दें, वार्निंग वाला डालें, कौन सा वार्निंग वाला डाल दूँ, मैं कहूँगा activity title, title and then यहाँ पे हम लोग टाइटल डाल देंगे, ठीक है। एक लॉग आउट डाल देते हैं, हाँ ये अबाउट वाला लॉग है तो अबाउट वाला लॉग डाल देते हैं एंड यहाँ पे हम लोग अबाउट, ठीक है। एंड लेट्स रन, रन करते हैं एप्लीकेशन एंड देखते हैं कि एक्चुअली यहाँ पे हमारा कंट्रोल आ रहा है। आने के बाद एक्चुअली हमें डेटा मिल रहा है कि नहीं मिल रहा। तो हम चलेंगे यहाँ पे कैटलॉग या लॉग कैट या कैटलॉग, उल्टा बोलो या सीधा बोलो, लॉग कैट के अंदर आ गए, ठीक है। एंड यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, क्लिक करता हूँ अबाउट ऐप पे, अबाउट ऐप पे आ चुके हैं। यहाँ पे आते हैं, देखते हैं। सो लेट्स लेट्स सी कि हमें ये जो हमने दिया था, ये आई थिंक वार्निंग दिया था ना, तो वार्निंग के केस में हमें दिखेगा ठीक है, तो मुझे दिखना चाहिए क्या, हमें दिखना चाहिए टाइटल। आई थिंक मुझे ये रहा डब्लू टाइटल में हमें दिख रहा है, देखिए welcome to about activity and about में दिख रहा है दिस इज अबाउट एक्टिविटी, दोनों डेटा आ रहा है। अब हम इसको सेट कर सकते हैं अपने व्यू पे। कैसे, हमारे पास अबाउट एक्टिविटी जो थी एक्टिविटी अंडरस्कोर अबाउट ये रही, यहाँ पे हमारा टाइटल है। हम लोग क्या कर सकते हैं, इस, इस वाले इसकी सबसे पहले आईडी चेंज करते हैं, इसको देते हैं हम लोग टाइटल व्यू, रिफैक्टर कर लो। एंड एक मैं यहाँ पे और टेक्स्ट व्यू लगाता हूँ जिसको मैं इसके जस्ट नीचे डालता हूँ। इसका पकड़ो भाई, इधर वाला हाथ इससे जोड़ दो, इधर वाला हाथ इससे जोड़ दो, ऊपर वाला हाथ इससे जोड़ दो, ठीक है। एंड हल्का सा मार्जिन, हल्का क्या मार्जिन, आप थर्टी डी पी दे दो। And by default this is equal description या about, about of the activity, ठीक है। इसकी आईडी भी हम लोग दे देते हैं भाई, रिफैक्टर कर लेंगे, आईडी दे देते हैं, यह है अबाउट व्यू, एंटर करो, रिफैक्टर कर लो जिससे कि जो लेआउट है हमारा उस पर फ़र्क ना पड़े, ठीक है। चलो भाई अब हम लोग यहाँ पे आते हैं एंड अपने क्लास के अंदर आते हैं एंड यहाँ पे हम लोग क्या करते हैं, ये डेटा गेट करने के लिए या करने से पहले मैं क्या करता हूँ, ये एक्चुअली हम कर रहे हैं क्या, getting data from start activity. उससे पहले मैं क्या करूँगा, कंपोनेंट को इनिशियलाइज कर लूँगा और यहाँ पे दो टेक्स्ट व्यू मैं ले लूँगा। मैं कहूँगा चलो भाई ले लेते हैं प्राइवेट, एक टेक्स्ट व्यू हम लेते हैं टाइटल, एक लेते हैं अबाउट, ठीक है। टाइटल अबाउट ले लिया। अब हम लोग इसको इनिशियलाइज कर लेते हैं, डायरेक्टली यहीं कर लेते हैं, अलग से मेथड बना के कर लो, आपकी मर्जी है। मैं कहूँगा चलो टाइटल में डाल देते हैं title is equal to find view by I D R dot I D dot title view and again about में डाल देते हैं find view by I D R dot I D dot about, या क्या था भाई अबाउट व्यू, ठीक है। आप चाहो कैमल केस यूज़ करो, चाहे अंडरस्कोर स्नेक केस बोलते हैं उसको, ठीक है। जैसा भी आप चाहो आईडी दिए वो आईडी आप यहाँ पे यूज़ कर लो, ठीक है। ये चीज़ हो गई। अब हमें जैसे डेटा मिल चुका है तो हम क्या कर सकते हैं, हम कह सकते हैं भाई टाइटल के अंदर मैं सेट टेक्स्ट कर दूंगा, क्या कर दूंगा, सेट सेट, हाँ ओके। तो मुझे लग रहा है कुछ गड़बड़ हो गया क्या, हम्म हम्म टेक्स्ट व्यू तो है ये परफेक्ट। अच्छा दो दो टाइटल हो गए, एक ये वाला टाइटल हो गया, एक ये वाला टाइटल हो गया। तो मैं क्या करता हूँ, ऊपर वाला रेफर करता हूँ दिस की हेल्प से, this dot title dot set text, और यहाँ मैं यूज़ करूँगा टाइटल, ठीक है। This dot about dot set text, और यहाँ मैं यूज़ करूँगा अबाउट, बस आपका व्यू सेट हो जाएगा। चलो भाई रन करते हैं एंड लेट्स सी कि हमारा एक्चुअली डेटा एक एक्टिविटी से दूसरे एक्टिविटी पे जा रहा है और जा रहा है, तो हमारा व्यू सेट हो रहा है कि नहीं हो रहा है। अबाउट एक्टिविटी चलते हैं and here we go, welcome to about activity, this is actually about activity. तो ये एक्चुअली डेटा आ रहा है वो हमारे एक एक्टिविटी से दूसरे एक्टिविटी पे हम लोग ट्रांसफर कर रहे हैं with the help of intent. तो इंटेंट इंपॉर्टेंट है, ठीक है।
अभी तो हमने ट्रांसफ़र किया सिर्फ और सिर्फ स्ट्रिंग का डेटा। अगर आपके पास कोई और डेटा है तो उसको भी रख सकते हो। जैसे फॉर एग्जांपल हम यहाँ पे इंटेंट डॉट पुट एक्स्ट्रा में मैं डाल सकता हूँ कोई नंबर, मैंने कहा चलो मार्क्स में डाल देता हूँ मार्क्स, या मैं डाल दिया फ़ोन, फ़ोन या कुछ ऐसा ही नंबर, सपोज कोड एक डाल दिया जो कि इंटीजर में है, तो मैंने कहा चलो थ्री थ्री ज़ीरो टू डाल दिया। अब इसको कैसे फेच करेंगे, अबाउट में जैसे हमने स्ट्रिंग फेच किया वैसे फेच करेंगे, बस कोई मेथड दूसरा होगा कि यार गेट स्ट्रिंग एक्स्ट्रा, तो स्ट्रिंग हमें दे देगा ना, तो हम कहेंगे हमें इंटीजर चाहिए, तो देखते हैं हाँ intent dot get int array extra है, एरे तो नहीं चाहिए भैया मुझे, सिर्फ गेट इंट एक्स्ट्रा ये रहा। यहाँ पे हम यूज़ कर सकते हैं क्या नंबर या क्या था भाई, एक बार देख लो यार, कोड था, देखते हैं भाई। तो हमारे पास आई थिंक इंट एक्स्ट्रा के लिए दो आर्गूमेंट चाहिए मुझे, इंट एक्स्ट्रा के लिए दो आर्गूमेंट चाहिए, तो देखते हैं एक बार गेट, ठीक है, गेट इंट एक्स्ट्रा में मुझे पास करना है एक की एंड आई थिंक दूसरा हमें डिफ़ॉल्ट वैल्यू की, उसकी एक्चुअल डिफ़ॉल्ट वैल्यू क्या होगी। तो एक बार देखो पैरामीटर्स में हमें नेम पास करना है, name of the desired item, default value, the value to be return if no value of the desired item stored in a given. तो ओके, तो बस यही यूज़ कर सकते हैं हम लोग एग्जैक्टली। हाँ पास कर देंगे, हमें निकालना है कोड एंड डिफ़ॉल्ट वैल्यू होगी ज़ीरो उसकी, ठीक है, और ये हमें दे देगा इंटीजर। परफेक्ट। तो हम क्या करते हैं, आ, समझने के लिए मैं थोड़ा टोस्ट दे देता हूँ, toast dot make text this pass कर देंगे and code is code is then हम लोग कोड एंड अगेन हम कहेंगे टोस्ट डॉट, हमें चाहिए टोस्ट डॉट लेंथ शॉर्ट, थोड़ी देर के लिए चाहिए बस, सो कर दो। परफेक्ट, रन करो एप्लीकेशन को, शिफ्ट एफ टेन दबा दो भाई, आपका एप्लीकेशन रन हो जाएगा और उसके इसमें हमें एक इंटीजर की वैल्यू भी आ जाएगी। सेम तरीके से आप कॉल कर सकते हो, बाकी टाइप के डेटा भी रख सकते हो। देखिए कोड इज थ्री थ्री ज़ीरो टू आ चुका है, ठीक है। सेम तरीके से आप डेटा पुट कर दो एंड इधर के मेथड्स आप यूज़ कर लो। जैसे मैंने आपको दिखाया, आप बहुत सारे मेथड यूज़ कर सकते हो। Intent dot get int extra है, इसी तरह हमारे पास बुलियन एक्स्ट्रा है, जिस टाइप का भी आपको डेटा चाहिए उस टाइप का डेटा निकाल सकते हो। इवन एरे भी है यहाँ पे, अगर आपने एरे रख दिया तो आप देखो गेट स्ट्रिंग एरे एक्स्ट्रा, तो ये एरे को फेच करने के लिए। अगर हमें कोई ऑब्जेक्ट पास करना है तो क्या करेंगे, अगर कोई ऑब्जेक्ट पास करना, सपोज हमारे पास यूज़र का ऑब्जेक्ट है, उस यूज़र का ऑब्जेक्ट हमें पास करना है, ठीक है, कैसे भेजेंगे, कैसे हम लोग गेट करेंगे। देखिए पहले हमें एक ऑब्जेक्ट क्रिएट करना पड़ेगा, सो हम क्या करते हैं, क्लास क्रिएट कर लेते हैं एंड हम डेटा नाम से एक पैकेज बनाएंगे, देन उसके अंदर हम यूज़र क्लास बनाएंगे। यूज़र के अंदर मैं दो चीज़ रखूँगा, जैसे बस आपको मैं बता सकूँ, एक प्राइवेट यूज़र या नेम रख दूँ, स्ट्रिंग स्ट्रिंग नेम रख दिया मैंने, and then private string phone रख देते हैं या ईमेल रख देते हैं, ठीक है।
ऑब्जेक्ट बनाने के लिए मैं यूज़ करूँगा कंस्ट्रक्टर, डिफ़ॉल्ट वन भी मैं बनाऊँगा, जिससे अगर हमें ज़रूरत है तो हम डिफ़ॉल्ट को यूज़ कर लें। देन हम क्या करेंगे, हम बनाएंगे गेटर्स एंड सेटर्स, डेटा को गेटर सेट करने के लिए, ठीक है। तो हम इसका ऑब्जेक्ट भेजना है एंड ऑब्जेक्ट हम दो तीन तरीके से भेज सकते हैं, बहुत सारे तरीके हैं, बट हम यहाँ पे यूज़ करने वाले हैं सीरियलाइजेबल। हम सीरियलाइजेबल, इसको सीरियलाइजेबल बना के एज अ सीरियलाइजेबल भेज सकते हैं, सीरियलाइज करके डेटा, ठीक है। या फिर पार्सेबल भी यूज़ कर सकते हैं, बट हम सीरियलाइजेबल, इसके लिए हम क्या करेंगे, इंप्लीमेंट करेंगे, हम कहेंगे ये ऑब्जेक्ट सीरियलाइज हो सकता है, तो हम इसको सीरियलाइजेबल से एक्सटेंड कर देंगे। अब इसको हम सीरियलाइज कर सकते हैं, मतलब सीरियलाइज करके हम किसी भी फाइल में रख सकते हैं, नेटवर्क भेज सकते हैं, कहीं भेज सकते हैं, ठीक है। समझ गए मेरी बात। अब इसको यूज़ करते हैं, आ जाते हैं अपने स्टार्ट एक्टिविटी के अंदर एंड यहाँ पे हम लोग एक ऑब्जेक्ट बनाते हैं यूज़र का, तो हम कहेंगे न्यू यूज़र, पास कर देते हैं एक नाम और एक ईमेल। अपना नाम पास कर दे भाई, मेरा नाम अच्छा नहीं लग रहा तो अपना नाम पास कर लीजिए भाई, <laughs> आपकी मर्जी, जैसा आपको करना कर लीजिए, durgesh tiwari। अब इसको हम सेट करेंगे अपने इंटेंट के अंदर, बट ऐसा तो कोई मेथड है नहीं कि हम इंटेंट डॉट पुट यूज़र कर दें, ठीक है, ऐसा तो है नहीं। तो हमारे पास यहाँ पे पुट एक है, put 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 put, देखते हैं पुट किस किस टाइप का डेटा कर सकते हैं। पुट एक्स्ट्रा में ही हमारे पास की है यूज़र, और वैल्यू हम सीरियलाइजेबल टाइप की वैल्यू यहाँ पास कर सकते हैं, मतलब जो ऑब्जेक्ट है वो सीरियलाइजेबल होना चाहिए। ये देखिए स्टोर हो गया, लेकिन अगर मैं सीरियलाइजेबल इसको हटा दूँ, क्या ये आएगा यहाँ पे? सॉरी सॉरी, इसको पहले ये देखिए एरर आ गया, मतलब हम सीरियलाइजेबल टाइप का डेटा यहाँ पास कर सकते हैं। तो इसको सीरियलाइजेबल बनाने के लिए हम यहाँ पे सीरियलाइजेबल इसको इंप्लीमेंट कर लें। परफेक्ट। अब हमारा डेटा यहाँ से दूसरी जगह चला जाएगा, तो दूसरी जगह हमें फेच भी करना होगा। कैसे? आ जाते हैं अबाउट एक्टिविटी पे। इसको फेच करने के लिए यहाँ पे हम लोग intent dot get serializable extra, आपका सीरियलाइजेबल एक्स्ट्रा है तो यहाँ पे हम यूज़ कर सकते हैं सीरियलाइजेबल एक्स्ट्रा, या गेट एक्स्ट्रा में भी हम टाइप कास्ट कर सकते हैं। तो सीरियलाइजेबल एक्स्ट्रा में हम यहाँ पास करेंगे की जो है वो क्या है, यूज़र, और हम यहाँ पास कर देंगे किस टाइप का डेटा है हमारे पास, यूज़र डॉट क्लास, ठीक है। आई थिंक ये क्या कह रहा है, आ, ये कह रहा है कॉल रिक्वायर एपीआई लेवल 33, ठीक है, हाँ, करंट मिनिमम इज 29, ठीक है, तो हमें एक इफ़ लगाना पड़ेगा भाई, हाँ ठीक है, मतलब एपीआई लेवल अगर हमारे पास 33 है या फिर, ठीक है, ये वाली मतलब है जो अभी करंट एसडीके है वो हमारी इस वाले एसडीके से ऊपर है, तभी हम ये वाला यूज़ कर सकते हैं। तो मैं कहूँगा ठीक है, ठीक है, चलो अभी के लिए आप ये यूज़ कर लो, ठीक है। तो हम आ, बस हम नाम नाम लॉक कर देते हैं, लॉक डॉट एरर में करते हैं इस बार, user name user dot get name. अगर ऐसा नहीं है तो दूसरा तरीका ढूंढते हैं हम लोग, ठीक है। दूसरा तरीका कैसे मिलेगा? दूसरा तरीका एक्चुअली हम intent dot get extra directly निकाल सकते हैं। गेट एक्स्ट्राज तो सब निकल आएगा, एक बंडल ही निकल आएगा पूरा, बट मैं क्या कर सकता हूँ यहाँ पे गेट एक्स्ट्राज नहीं निकालूंगा मैं, गेट गेट में देखते हैं और कौन कौन सा पार्सेबल एक्स्ट्रा है, ठीक है, एंड हाँ ओके ओके ओके, एक बार चेक करते हैं। गेट एक्स्ट्राज है, कोई मेथड ऐसा था तो अभी करेंटली मुझे याद नहीं आ रहा है, but int extra serializable extra, ठीक है, ये वाला आप यहाँ अबाउट देख सकते हो, ठीक है। Android 34 extension of 7 platform 4, ठीक है। इसके लिए एक मेथड था तो यार गेट कैर एक्स्ट्रा है, कंपोनेंट गेट डेटा है, यूआरआई दे देगा, ठीक है। गेट एक्स्ट्राज है तो सारे एक्स्ट्राज मिल जाएंगे, पूरा बंडल ही मिल जाएगा, ठीक है। देखो return the map of all the extras previously put extra और नल इफ द पूरा बंडल ही मिल जाएगा। इस बंडल से भी डेटा निकाल सकते हैं हम लोग, ठीक है। बंडल से भी आप डेटा निकाल सकते थे, ऐसा नहीं है कि नहीं निकाल सकते, अलग अलग तरीके हैं यार, तो आपको देखना पड़ेगा ये सब चीज़। मैं कहूँगा ठीक है यार, चलो अभी इतना कर लेते हैं, फिर मैं देख के बताऊँगा आपको, कोई टेंशन लेने वाली बात नहीं। आप गूगल भी कर सकते हो, ठीक है, या फिर आप जाके गूगल ही कर लेते हैं यार, मुझे याद नहीं आ रहा तो याद नहीं आ रहा तो टेंशन लेने का नहीं, टेंशन देने का। यहाँ जाओ डायरेक्टली, यहाँ पे आ, लिख दो how to get serializable from intent, ठीक है। चलो 2013 का है आपके पास, गेट एक्स्ट्राज निकाल लो, देन आप bundle dot get serializable and value निकाल लो सिंपली। इन्होंने बताया पूरा बंडल ही आप फेच कर लो, फेच कर लो, देन उसके बाद बंडल डॉट गेट सीरियलाइजेबल निकाल के एंड देन उसको टाइप कास्ट कर सकते हो। चलो भाई एल्स में कर देते हैं, अब जब देख ही लिया है, ठीक है। कहाँ गया अबाउट एक्टिविटी, एल्स में हम लोग क्या करेंगे, ये पुराना है तो पुराने में चलेगा, ठीक है। हम क्या करेंगे, क्या करेंगे इंटेंट डॉट गेट एक्स्ट्रास, एक बंडल हमें मिल जाएगा, देन हम एक्स्ट्रास डॉट गेट सीरियलाइजेबल और हम यहाँ पास कर सकते हैं यूज़र, तो हमें ये सीरियलाइजेबल देगा, but we we know that user is of type user, तो हम यहाँ पे क्या कर सकते हैं, यूज़र यूज़ कर सकते हैं एंड हम इसको टाइप कास्ट कर सकते हैं यूज़र में, ठीक है। तो हमें यूज़र मिल जाएगा। सो हम अगेन ये लॉग कर सकते हैं, तो लॉग अब दोनों केस में दिखेगा, ठीक है, दोनों केस में दिखेगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। बट जो सीरियलाइजेबल है आ, ये एक्चुअली सीरियलाइजेबल हमें रिटर्न कर रहा है फ्रॉम दिस बंडल। अब हम रन करते हैं, देखते हैं। तो ऐसा करके आप सॉल्यूशंस को नेट पे ढूंढ सकते हो, नेट पे ढूंढना ही चाहिए आपको हमेशा, कभी भी याद करने की कोशिश नहीं करनी चाहिए। तो लेट्स सी, लॉग कैट के अंदर चलते हैं, यस, एंड हम यूज़र को फेच निकालने की कोशिश करते हैं। वार्निंग वार्निंग वार्निंग, जहाँ भी हम एरर और वार्निंग दो हम लोग देखेंगे, ठीक है। चलो भाई देखो देखो कहीं दिखेगा तो बताना। We are searching for the user, ये रहा। तो यूज़र नेम आप देखो durgesh tiwari आ रहा, दैट मीन्स डेटा बहुत आसानी से पहुंच रहा है हमारे दूसरे एक्टिविटी पे। एंड बाकी टाइटल में देखोगे तो welcome to about activity, about में देखोगे तो वेलकम टू दिस इज अबाउट। तो ये सिंपल बेसिक तरीका था कि आप एक्टिविटी के साथ कैसे प्ले कर सकते हो, activities कैसे क्रिएट कर सकते हो, activities में कैसे नेविगेट कर सकते हो, कैसे डेटा को यहाँ से वहाँ भेज सकते हो, इंटीजर हो, स्ट्रिंग हो या कोई ऑब्जेक्ट हो, ठीक है। सो आई होप आपको मजा आएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। और हाँ यार, अगर अभी तक आपने सीरीज़ नहीं एक्सेस की तो जाके एक्सेस कर लीजिए, प्यार दीजिए। और आप कहाँ से हो, आपने कोर्स ज्वाइन किया, वीडियोस देखी कि नहीं देखी, वो आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हो। कोई इंप्रूवमेंट है, सजेशन है तो वो भी बता सकते हो। एंड मिलते हैं इस सीरीज़ की नेक्स्ट वीडियो में। तब तक ध्यान रखिए। जय हिंद, जय भारत, बाय बाय।